ब्रेक के बाद आपका स्वागत है सोलन में खिलाडियों की प्रत्वा खेल के मैदान के आवाव के कारण दम तोड रही है जिला खेल विवाग ने खिलाडियों की प्रत्वा निखाने के लिए इंडोर स्टेडियम बनाने की गोशना की थी गौर्टलब है कि ये गोशना 2011 में की गए थी जिसके लिए विवाग ने कुछ दन रासी लोक निर्माण विवाग से भी जमा करवा दी थी ताकि स्टेडियम का कारया जल्द आरम हो सके लेकिन सिरकारी प्रक्रिया इतनी लंबी है कि उसे पूरा करने में विवाग को आठ वर गौर्टलब है कि ये गोशना 2011 में की गई थी जिसके लिए विवाग ने कुछ धन रासी लोक निर्माण विवाग को भी जमा करवा दी थी ताकि स्टेडियम का कारया जल्द आरम हो सके लेकिन सिरकारी प्रक्रिया इतनी लंबी है कि उसे पूरा करने में विवाग को आठ पर्ष लग चुके हैं जो अभी तक भी पूरी नहीं हुई है बीते आठ वर्षों में अब इंडोर स्टेडियम की लागत भी बढ़ चुकी है जिसके लिए फिर से विवाग को लिखा गया है कि अब ये प्रक्रिया कितने वर्ष और लेगी ये देखने बाली बात होगी ज दिक्चानकारी देते हुए लोग निर्मान के अधिशाशी अभियंता अरविंदर कुमार ने बताया कि नियम के अनसार खेल विवाग को इंडोर स्टेडियम की कुलागत का 30 प्रतिशत लोग निर्मान विवाग को जमा करवाना था लेकिन विवाग ने केबल 2 करोड किया जा चुका है और संशोदित नक्षा भी सरकार के पास भेज दिया है जैसे ही अनुमती आएगी इंडोर स्टेडियम का कारिक आरंप हो जाएगा अब फिर हमने रिवाइज इंडियस के लिए केस बेजा है जानता कि धनराश्ची का प्रशन है देखिए विवाग एक सतर पे है इसमें कि 30% आफ दी इंडियस अमाउंट जमा होनों चाहिए ताकि स्मूथ फ्लो आफ कैश बना रहे इन केस काम अवाड हो जाएग पड़े सरकार इंडोर स्टेडियम निर्मान के लिए घोशना कर चुकी है और इसके लिए दन देने में भी पीछे नहीं है लेकिन विभागों की आपसी तालमेल की कमी से इंडोर स्टेडियम का निर्मान कारे आरंप ही नहीं हो पा रहा है स्टेडियम की ओपचारिकताएं